जहिन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी अप्टी चैनल एसजेश्टडी पर दोस्तों इस वीडियों बात करेंगे इंडन ने भी MR और SSR के नई भरती 2023 के बारे में कि 2023 में SSR और MR के नई भरती कब आने वाले है बहुत सार बच्चों का सवाल था इस वीडियों कव आउट होगा, online form कब से fill off होने वाले हैं, next vacancy के age limit क्या रहने वाले हैं, उस पर हम discuss करने वाले हैं, एक वार इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share कर दीजेगा, और Navy के हर update के लिए और class के लिए चैनल को subscribe करके रख सकते हो, आते अपने topic पर और सबसे पहले हम लोग ब मिर भाई, ठीक है, वो भी November last week में हुआ, तो notification आओ, अगर आप लोग देखना चाहते हो, तो जाके देख सकते हो, जिसका कि अभी हाल फिलाल में क्या हो, चल ला है मिर भाई, physical चल ला है, result result out हो गया, अभी देख लो कि Navy के official website पर यह देखो कि आप लोग देख सकते हो, stage 2 का यानि कि April तक पूरा चीज़ यह clear करके, यह join wine करवा लेंगे candidate को, तो इनका जो होगा, यह 1 by 2023 की भरती जो होगा, complete हो जागा, जैसे इस भरती को complete होते ही, notification क्या होगा, next vacancy के release कर दी जाएंगी, क्योंकि after 6 मन्त बाद, क्या आती है, नभी की vacancy आती है, मतलब कि साल में 2 vacancy, एक आती है भाई, 6 महीने पर, और दूसरे फिर आते है, 6 महीने पर, तो साल में 2 vacancy आएगी, नवंबर में vacancy आई थी, उसके बाद अभी जो देखने को मिलगा, मेरे भाई, आप लोगा इसका जो notification आउट होगा, वो होगा, मेरे भाई, दो बाई, 2023 क्या होगा, दो बार 2023 के आप लोग का मतलब की फिलफ होगा, ठीक है, उससे पहले छोड़ी सिजन कारी आप लोग को दूँगा, वो चीज़ी देखिए आप लोग, तो अभी हम बात करेंगे दोस्तो, CRPF Constable की best book, जो की चक्चु पबलिकेशन के मिरभाई, आप लोग देख सकते हो, CRPF में बहुत को discussion box मिल जाएगा, आप लोग जैसे खरीदना चाहते हो, वैसे इस book को ले सकते हो, offline, online जैसे, ठीक है, तो जाओ फटा वरते इस book को आप लोग खर दो, तो बात करते हैं दोस्तों की form का इसे fill up होगा, तो form जो आप लोगा fill up होगा, मेरे भाई, वो हो जाएगा June से, ठीक है June में आप लोगा online form fill up होगा, वो भी second week से हो जाएगा, आप लोगा form fill up होना, ठीक है, ऐसा मैं इसलिए बोलाओ कि पिछले बार जो भरते हैं, यह November में आई थी, last week में, और form जो fill up होगा था, वो December second week से start हो गया था form fill up, तो previous भरती के नुसारी आप लोग को हम बता रहें, ठ सुरू हो जाएगा, ठीक है, आप देखो कि में जो आप लोगा डाउट रहता है, वो डाउट रहता है, दोस्तों आप लोग को अपना age को लेकर कि सर, age क्या रहेगा, ठीक है, age क्या रहेगा, यह चीज़ सबसे बढ़ा माहिनी रखता है, अगर age ही नहीं रहेगा, तो next frequency के आप लिएजिवल क्या होगा, तो जो अभी यूर में भरती आने वाली है, उसके लिए age limit क्या होगा, अगर इतना rate of birth एकदम short rate of birth बता रहा हूँ, इतना rate of birth है तो easily आप लोग का form fill up होगा, और आप लोग अभी से भी त्यारी कर सकते हो, देखो सबसे पहले, सबसे पहले य मेरे भाई, 31,10,2005 के बीच में, अब इसमें 6 महीना बढ़ा दो, ठीक है, 6 महीना जैसी बढ़ाओगा, ये हो जाएगा, next vacancy के लिए age limit हो जाएगा, क्या हो जाएगा, next vacancy के लिए age limit हो जाएगा, तो यहाँ पर जो हो जाएगा, next vacancy के लिए age limit, 11,2002, ठीक है, 11,2002 से लेक अगर आप लोग का डेटो बर्च 31-4-2006 के बीच में अगर आप लोग का आता है तो easily इस form को fill up कर पाओगे मेरा भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बाकी अभी वी डाउट है कि sir मेरा next vacancy के लिए जब अचा है या नहीं बचा है तो आप लोग के बार comment section में comment करती है आप आप लोग के reply दे दूँगा या Instagram follow नहीं को follow के लिए पूछ लेना वहाँ पर message करके आपको reply दे दूँगा ठीक है तो यह हो गया आप लोग का next vacancy के लिए age limit क्या रहेगा वो चीज आप लोग का पूरा अच्छे तरीके से मैंने अभी clear कर दिया ठीक है आप देखो कि आप decrease भी हो जाए हो सकता है तो भरती decrease भी हो जाए ठीक है जहां तक देखोगे तो दो तीन साल से भरती को क्या किया जा रहा है भरती में जो ही पोस्ट निकाली जा रही हो पोस्ट में डिक्रीजिंग ही चल ला है जबकि increasing नहीं चल ला हो सकता है कि इस बार क्या करेने भी कहीं 400 500 MR के लिए पोस्ट निकाल दे, हो सकता है गई, क्योंकि 100 आया मेरे भाई, उससे पहले अरहाई सो आया था, उससे पहले 300 आया था, तो ऐसे करके 300 आरहाई 100 पर आ चुकी है, अब देखों, निक्स्ट वेकेंसी में 100 रहता है, यह 400 पोस्ट रहता है, यह कहना मुस्किल है, जहा बहुत सारे भरतिया आप लोगो देखने को मिलने हैं, तो इसके भरतिया में increasing आप लोगो देखने को मिलेंगे, so tension आप लोग नहीं लीजिए, अराम से अगर इतना age limit है, तो आप लोग आप लोग बोलोगे तो मैं फिर से class भी provide कर दूँगा, ठीक है, तो आप लोग अराम से continuously आप लोग पढ़ाई कर सकते हो, और अभी से पढ़ हो गए नहीं तो फिर जाके नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप लोग पता है, नेभी में दो exam कर दिया गया, एक exam तो आप लोग का online, दूसरा exam offline, अभी offline exam चला है, जो बच्चे दे रहे हैं, वो बता रहें कि कैसा exam है, exam थोड़ा tough level के आ रहे है, तो मेहनस सुरू सही करना आप लोग को परेगा, notification का वेट मत किजिए, आप लोग बता दिया हो, उस date तक आप लोग को notification सब कुछ out हो जाएगा, ठीक है, तो आप लोग पर प्रेशन पर ज्यादा ज्यादा focus किजिए, और आप लोग चैनल पी नह मिलते हैं दोस्तों, एक और न्यू वीडियो में टेलिग्राम को जरूर जोइन किजिएगा, हर update notification, study material के लिए, टेलिग्राम का लिंक मेंने description box में दिया हो, सारे कलास का PDF आप लोग वहाँ पर फिरी में देखने को मिल जाएंगे, तब तक के लिए दोस्तों, जाहिंद जाहिंद बातराम